स्कूल से आने के बाद बहुत तेज भूग लगी क्यों कभी में बाहर का नहीं खाती हो सके उतना अवाइड करना चाहिए बारिश के टाइम तो घर पे जो भी मन हो आप घर पे बना सकते हो तो मुझे बहुत तेज भूग लग रहे है कुछ मस्त चट पड़ा खाने का मन कर रहा है तो किचन में आयू और मासी को पूछना आए कि आज क्या नाश्ते में बनाना है कुछ समझ में नहीं आ रहा है बहुत तेज भूख लगई ए कुछ है क्या खाने को या क्या बनाना पड़ेगा मेरे को बाइज सब नेचरल बोल चाल से बोलने भाई आज तुम्हारे लिए सब तो सबसे पहले हम यहां पर आज बना रहे हैं देशी तड़का मैकरोनी तो उसके लिए बस सबसे पहले पेस्ट बनाना है जिसमें है लेसन लाल मिर्च और नमक और फिर वह पेस्ट के बाद मैं आपको सारे इंग्रीडेंस फटफट बताती हूं तो गी शिमला मिर्च टमाट प्यास लाल मिर्च पेस्ट टमाटर की केचप मैकरोनी को बॉल करके रग दिया एकदम खिला खिला मैगी मसाला और यह है मिक्स हर्ब्स आप और भी हर्ब्स ले सकते हो तो यहां पर सबसे पहले हम डाल देंगे गी देशी गी एकदम मस्त आप चाहे तो ऑल्लिया बटर में भी कर सकते हो मुझे घी में ज्यादा हेल्दी लगता है और देखो कितना कम घी यूज किया है और यह जो मैकरोनी है वो भी मैंने गेहू का लिया है फिर उसमें डाल देना है सीधा प्यास और शिम्ला मिर्च साथ में क्योंकि ओवरकुक नहीं करना है वरना एकदम सबजी देखो कितना हेल्दी है कॉन थोड़ा डाल सकते हो बट कॉन था नहीं अवलेबल तुम्हें एकदम देशी ट्विस्ट दिया है फ्रू इसमें डाल देना है नमक और हल्दी सबजी जितना फिलहाल अच्छे से मिक्स करने के बाद उसमें एड करनी है वो रेड चिली की पेस थोड़ा ज्यादा मेरा फोन था नजदे किसके लिए थोड़ा दुवा आ गया ता बीच में यह रेड चिली पेस्ट आपके हिसाब से डालना क्योंकि इसमें मैंने कश्मीरी मिर्च के साथ थोड़ी सी तीकी वाली मिर्च जो लाल मिर्च आती है देगी मिर्च वो भी मिक् और इतना टेम्टिंग लग रहा था थोड़ी देर ढख लिया था ताकि वह चटनी अच्छे से कुक हो जाए और कच्छा नार है अगर आपके पास टाइम हो ता फड़ा ओल में भी वह चटनी को सौधे कर सकते तो आपको सीधा डालना पड़ेगा ज्यादा कुक नहीं करना तो आप इसमें डाल सकते हैं और मैंने कैचप डाला है और फिर उसमें डालेंगे और गैनो चिली फ्रेक्स जो भी आपके पास अवे लेवलो मिक्स हब्स और एक बात आप ये टाइम पे आप मैयोनी या फिर चीज भी एड कर सकते हो बट मुझे थोड़ा देसी स्टाइल क मैंने चीज नहीं डाला है फिर उसमें एड किया है मैगी मसाला जो और थोड़ा स्पाइसीनेस देगा और टॉमेटो कैचप के वज़े से वह टैंगीनेस बैलेंस हो जाते तो ज्यादा स्पाइसी नहीं लगेगा टैंगी और स्पाइसी सारे मिक्स फ्लिवर्स आपको मिलन वाले हैं फिर उसमें एड कर देना है धन्या बारी कटा हुआ और अगेन अभी आप बोलोगे धन्या इसमें क्यूंकि अगेन इसका नाम है देशी तड़का तो तड़का पूरा कैसे होगा बिना धन्या के तो यह हमारी जो में बेज है सबजी का वह रेडी अभी सीधा डाल देना है मैकरोनी और यह बहुत खिली खिली है बस बहुत टाइम से थी इसके थोड़ा आपको लगेगा कि चिपकी हुए ऐसा नहीं है एकदम खिल जाएगी मिक्स करते ही एकदम मस्त और अगेन आपको चाहिए तो आप यह उपर से चीजवीज जो आपको डालना है चीज चीज सॉस है जो डालना है डाल सकते हो बट मुझे ऐसे ही पसंद है मेरी देशी मैकरोनी और यह अगर टिफिन में लेके जाओंगे तो भी बहुत मज़ा हैगा थंडा भी अच्छा लगता है अच्छे से मिक्स हो चुका है यह बस अभी उपर से डालेंगे धनिया एंड इ कैसा लग रहा है और देखते उसको कैसा लगा पीछे का आवाज थोड़ा कुकर की सीटी भी भी हो रहे थी तो मुझे नहीं चाहिए कि आप वो सीटी भी सुनो और आवाज भी तो आपको थोड़ा स्मूद लगे इसलिए मैंने आवाज बंद कर दिया और मेरा सुरील आव अरे यह तो मुझे खिला रहा है नहीं इतना गरम नहीं खा सकती मेरा मुझ जल जाए का पर जैसे ही मू में गया ओ गॉड़ एक नंबर बनाए गाई सच्च में इतना टेस्टी बनाए और जिनको स्पाइसी पसंद है उनको तो इतना मजा आने वाला है यह खाके और अगर इसको सेम वर्जन में मैकराउनी को छोड़के अगर आपको यह मैगी में बनाऊगे ना तो भी एक नंबर है विदाउट चीज भी बहुत मस लगने वाला है तो प्लीज अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी तो आप लोग को पता है क्या करना फिर भी मैं आपको एक पर पर बता देती हूँ प्लीज प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल जो ही तेशरी जानी और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो जाएंगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बाई